महंगाई के जटके के साथ एक बार फिर जनता को महंगाई का जटका लगा है पेट्रोल और डीजल के दामों में आज भी 80 पैसे की बढ़ोत्री हुई है पिछले चार दिन में 2 रुपे 40 पैसे महंगा हो चुका है पेट्रोल डीजल सोमवार और मंगलवार को भी 80-80 पैसे महंगा हुआ था और देश में एक बार फिर जनता पर महंगाई की मार पड़ी है पेट्रोल डीजल के दाम हफते में तीसरी बार बढ़ाए गए हैं आज भी 80 पैसे दाम बढ़ाए गए हैं तो बता दे की शुकरवार को तेल कंपनियों ने एक दिन की राहत के बाद पेट्रोल की कीमत 80 पैसे और डीजल की कीमत 75 पैसे बढ़ा दी है तो इसलिए 4 दिन की अगर हम बात कर लें तो पेट्रोल डीजल 2 रुपए 40 पैसे बहंगा हो चुका है नई दरे आज से ही लागू हो गई है अब राजभानी दिल्ली के अगर बात करें तो यहाँ पेट्रोल के दाम 97.81 रुपए प्रती लीटर हो चुके हैं डीजल की बात करें तो यहाँ 89.07 रुपए प्रती लीटर डीजल मिल रहा है बता दे कि सरकारी तेल कंपनियों ने हफ़ते में तीसरी बार ये दाम बढ़ाए हैं और इससे पहले 137 दिनों तक कंपनियों ने तेल की कीमतों में कोई बदलाव नहीं किया था तो एक बार फिर पेट्रोल डीजल महंगा हुआ है जनता को महंगाई का एक और जटका असी पैसे पेट्रोल के दाम बढ़े हैं तो वहीं डीजल के दाम 75 पैसे आज बढ़ा दिये गए तो इस खबर पर हमारे साथ सूरज शर्मा समवादाता लाइफ जुड़ गए हैं उनका रुख कर लेते हैं सूरज सरकारी तेल कंपनियों ने एक दिन राहत दी थी और आज एक बार फिर 80 पैसे बढ़ा दिये हैं पेट्रोल के दाम में 75 पैसे डीजल महंगा हो गया है क्या कहेंगे लेकिए बिल्कुल सुवागे जिस तरीके से अधी बात करें पिछले 117 दिन में जो डीजल पैट्रोल गैस के दाम है वो इस्तर थे लेकिन पिछले एक हफ़ते की बात करें सौंबार से बात करें तो लगाता है पहले 80 पैसे बढ़ाए 83 पैसे और पचितर पैसे दो लगा है कि सरकार ने पहले पैसे कम किये वेटेक्स किया एक्साइज जूटी हटाई और अब दीरे-दीरे अलग-अलग किस्तों मैं फिर से वसूली कर रही या नहीं कह सकते हैं कि फिर से धीरे-धीरे जो दाम है 80 पैसे 80 पैसे 85 पैसे करते-करते फिर से पैट्रोल की डीजल के द दाम बढ़ेंगे हाला कि सरकार का कहना है कि जो बाहर से क्रूड आ लाता है उसकी बढ़ातरी कारण ही डीजल पैट्रोल के दाम बढ़ाए जा रहे हैं शुवांगी देखना होगा कि आगे भी इस तरह से बढ़ातरी होती है या नहीं कि पिछले एक हफते से अगर हम देख सकते हैं बहुत दन्यवाद आपका तमाम बाच्शीत के लिए